क्या आप अपना टैक्स फाइल करना चाहते हो? क्या आप अपने तीन साल का टैक्स फाइल एक साथ करना चाहते हो? तो आप सबसे पहले विजिट कीजिए www.czytax.in। Description box में मैं लिंक दे दूंगी। तो इस वीडियो में आप लोगों को प्रोसेस बताऊंगा कैसे आप इसमें टैक्स फाइल करेंगे, अपना खुद का टैक्स फाइल कैसे कर सकते हो। सबसे पहले आपको वेबसाइट में आना है। वेबसाइट में आने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे सर्विसेज मिलता है, जैसे आप यहाँ से सपोर्ट भी ले सकते हो। सपोर्ट है, कॉन्टैक्ट नंबर है, ईमेल आईडी है, यहाँ पर लाइव चैट का सपोर्ट भी आपको मिल जाएगा। तो सपोर्ट भी ले सकते हो आप टैक्स फाइल करने से पहले। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए income tax का रिटर्न होता है, तीन साल का एक साथ रिटर्न हो रही है, टीडीएस फाइलिंग हो रही है, या टैक्स ऑडिट ये सब होगा, जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल रिटर्न सब होगा। जैसे आप proprietorship company, professional tax registration, digital signature, private limited company registration, PAN card करना, new PAN card, PAN card correction, आप ये सब कर सकते हो। और आप पैन कार्ड का एजेंट लेकर भी काम कर सकते हो। एजेंट, पैन कार्ड एजेंट क्योंकि ये अलग एक टॉपिक होगा तो इसका मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगी। तो प्राइसिंग में जाएंगे, यहाँ पर आपको सारा प्रोडक्ट मिल जाएगा। आपको चाहिए अगर जो भी प्रोडक्ट चाहिए आप यहाँ से ऐड टू चैट कर सकते हो। तो सबसे पहले जो मेरा इस वीडियो का मेन टॉपिक है ये है income tax return आप अपना कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर income tax return आपको यहाँ पर टू जीरो टू दो हज़ार बाईस और तेईस का यहाँ पर आपको देखेगी, आप उसमें सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको ये प्रोडक्ट आपको यहाँ पर ऐड टू कार्ट पर क्लिक कर देंगे। ऐड टू कार्ट पर क्लिक करने के बाद आपका ये प्रोडक्ट ऐड हो जाएगा। यहाँ पर व्यू कार्ट पर क्लिक कर देंगे। करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर प्रोसेस टू चेकआउट बटन पे क्लिक कर देनी है। प्रोसेस टू चेकआउट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना पूरा डिटेल्स भरनी है, आपका नेम, एड्रेस सब कुछ आपको यहाँ पर भर देना है। भरने के बाद आपको यहाँ पर अपना phone number, UPI handle ID, जैसे मान लो फ़ोन पे है तो आप यहाँ पर मोबाइल नंबर, वाईबीएल सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है। आप इसमें क्लिक करने के बाद आप पेमेंट को कंप्लीट कीजिएगा। पेमेंट कंप्लीट करने के बाद आपको आधे घंटे के अंदर कॉल आएगी। अगर आपको इंस्टेंट आपको पेमेंट का कंफर्मेशन लेनी है तो आप ऊपर पे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हो। कॉल करने के बाद आप अपना पेमेंट का कंफर्मेशन ले सकते हो। इसके बाद हमारा जो टीम है इसके बैकएंड से आपको कॉल आएगी। कॉल आने के बाद यहाँ पर आपको कंप्लायंस में जाके यहाँ पर अपलोड करनी है आपका डॉक्यूमेंट। आपका डॉक्यूमेंट क्या क्या है यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगी। आपको अपना नेम लिखना है और आपका ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर लिखनी है और आपने जो पेमेंट किया है उसका रेफरेंस नंबर यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद आप अपने PAN card, Aadhaar card, bank statement upload करेंगे। अदर्स में आप अपना एलआईसी या कुछ और भी है तो आप उसमें अपलोड करके आप यहाँ पर सबमिट कर देंगे। इसके बाद आपको कोई भी नॉलेज कुछ भी नहीं चाहिए, पूरा कंप्लीट करके आपको टैक्स बिल दिया जाएगा।
टैक्स फ़ाइल एक्नॉलेजमेंट और सब कुछ आपको दिया जाएगा। देखिए, बाकी जो कंपनी है, आप अगर आज टैक्स फ़ाइल रिटर्न करते हो तो आपको पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना तक टाइम लगता है। लेकिन अगर आप C Z Y tax dot in के माध्यम से करेंगे तो आपको आज अगर आप फाइलिंग करते हो तो कल तक आपको पूरा वेरिफिकेशन करके दिया जाएगा, क्योंकि टीम बड़ा है तो आपको काम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, जल्दी से जल्दी काम किया किया जाएगा और आपको सपोर्ट भी दिया जाएगा और आप कॉल करके आप अपना स्टेटस भी जान सकते हो। बाकी जो भी वेबसाइट टैक्स फ़ाइल करते हैं उसका नंबर ही नहीं होता है, लेकिन आपको यहाँ पर सपोर्ट का नंबर दिया जा रही है। आप अपना सपोर्ट नंबर से कॉल करके आप अपना स्टेटस जान सकते हो। अगर कोई भी क्वेरी है तो आप उसको भी क्लियर कर सकते हो। अदरवाइज जो भी टीम में अगर टीम जब फाइल करेगा, अगर कुछ भी चाहिए होंगे तो आपको कॉल बैक करेगी। और जानकारी के लिए आप कॉन्टैक्ट अस में जाके आप यहाँ पर नंबर भी है और यहाँ पर अगर आपका कोई क्वेरी है तो आप इसमें मैसेज के माध्यम से भेज सकते हो कि आपका कोई क्वेरी है तो आप अपना नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और आपको जो भी मैसेज टाइप करनी है आप यहाँ पर टाइप करके सेंड कर दीजिएगा, तो आपको उसको रिप्लाई दिया जाएगा आपके ईमेल पे और आपका व्हाट्सएप पे। टैक्स फाइल आपको ईमेल पे और व्हाट्सएप में एक्नॉलेजमेंट भेज दिया जाएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।